My dear students welcome to my channel मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रही हूँ कि आप लोग मेरे वीडियोस देख तो लेते हैं, लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। अब जल्दी जल्दी जाओ और मेरे चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो और शेयर करना भी मत भूलना।
नमस्कार छात्रों। तो छात्रों, आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ का क्षितिज भाग एक पुस्तक में से प्रेमचंद के फटे जूते निबंध के प्रश्न अभ्यास, जो कि आपके पाठ्य पुस्तक में दिए गए हैं। इसका पहला पार्ट मैंने पिछले पहले एक वीडियो बनाया था, उसमें है। आप प्ले लिस्ट में जाकर ज़रूर उसके पहले पार्ट को पढ़ लेना। आज आज जो हम करेंगे वो पार्ट भाग दो है NCERT Hindi. जिसे तुम, ये प्रश्न नंबर है घ, जिसे तुम घृणित समझते हो, क ख पार्ट जो है वो दूसरे भाग में है, पहले वाले वीडियो में है, उसे ज़रूर देख लेना। जिसे तुम घृणित समझते हो उसकी तरफ हाथ की नहीं पैर की उंगली से इशारा करते हो। मीन जो आदमी जो है, आपने इन पंक्तियों के कहने का भाव बताना है कि घृणित होता है घृणा करना, जिससे तुम जेलसी करते हो, जेलसी समझते हो, उसकी तरफ आप हाथ नहीं करते, क्या करते हो, उसको पैर की उंगली से इशारा करते हो। यहाँ पर कवि के क्या कहने का, लेखक के क्या कहना चाहता है कि ये एक सामान्य नियम है। क्या है ये? एक सामान्य नियम है कि व्यक्ति जिस वस्तु को घृणा के योग्य समझता है, मीन जेल जेलसी करने योग्य समझता है, उसे पैर से इशारा करता है। यहाँ प्रेमचंद सामाजिक कुरीतियों, बुराइयों को घृणित समझते थे। यहाँ पर इस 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 पाठ में तो मुंशी प्रेमचंद जी ने सामाजिक कुरीतियों और बुराइयों को घृणा की दृष्टि से देखा है। वे उनकी ओर पैर की उंगली से इशारा करके उनसे संघर्ष करते रहे। मीन उन्होंने पूरी ज़िंदगी, प्रेमचंद ने अपनी पूरी ज़िंदगी अपने उपन्यासों में, कहानियों में, निबंधों में उस, उसने किसका वर्णन किया है? सामाजिक कुरीतियों का, बुराइयों का। अब प्रश्न नंबर चार, एक जगह पर लेखक सोचता है कि फोटो खिंचाने की अगर ये पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी। मीन लेखक को विश्वास नहीं हो रहा है प्रेमचंद की फोटो देखकर, लेकिन अगले ही पल वह विचार बदलता है। फिर वह विचार अपना बदल देता है कि नहीं, इस आदमी की अलग अलग पोशाकें मीन क्लोथ्स, कपड़े नहीं होंगी। आपके अनुसार इस संदर्भ में प्रेमचंद के बारे में लेखक के विचार बदलने की क्या वजह हो सक हो सकती है? अगर लेखक ने अपने विचार बदला तो क्यों बदला? तो छात्रों, आपको यहाँ पर अपने व्यू व्यू देने होंगे। यहाँ पर मैंने जो लिखा है वो भी ठीक है, परंतु अगर आपको अपने मन से भी आपकी सोचने की शक्ति है पाठ पढ़कर तो आप अपने मन से भी उत्तर दे सकते हैं। तो यहाँ पर लोग प्रायः सोचते सोचते और करते हैं। लोग क्या करते हैं? पहले सोचते हैं, फिर करते हैं। और दैन, कई दैनिक जीवन में साधारण कई जो होते हैं, वह दैनिक जीवन में साधारण कपड़ों का प्रयोग करते हैं। कुछ लोग जो होते हैं, वह साधारण कपड़ों का भी प्रयोग करते हैं। अब पशुओं के लिए वे अच्छे कपड़े रखते हैं और प्रेमचंद के पास दूसरी पोशाक नहीं थी। पशुओं के लिए नहीं होगा यहाँ पर, ये रॉन्ग शब्द है। मीन कहीं बाहर जाना हो तो अच्छे कपड़े पहनते हैं लोग और घर में ही रहना हो तो वो कैसे भी कपड़े पहन लेते हैं। तो एक कारण ये हो सकता है। लेखक सोचता है कि सादा जीवन जीने वाला आदमी भीतर बाहर भीतर बाहर मीन अंदर बाहर, एक सब एक सा है, इसका दोहरा व्यक्तित्व नहीं है। मीन दोहरी, दोहरा व्यक्तित्व नहीं जीता ये आदमी। इन्होंने कभी दिखावटी जीवन नहीं जिया है। प्रेमचंद ने क्या किया है? दिखावा कहीं नहीं दिख, नज़र आता इनके उपन्यासों में, कहानियों में। इन, इनके उपन्यासों, कहानियों में रियलिटी नज़र आती है, जो कि आज संसार में भी वैसे ही चली आ रही है कुरीतियाँ और कुप्रथाएँ। तो ये तो उन, उसके विचार थे। अब प्रश्न नंबर पाँच, आपने ये व्यंग्य पढ़कर आपको, आपने ये व्यंग्य पढ़ा, ये पढ़ा होगा, पढ़ नहीं होगा, पढ़ा। आपने ये व्यंग्य पढ़ा, मीन व्यंग्य भरा निबंध है, ये पढ़ा, पढ़कर आपको लेखक की कौन सी बातें आकर्षित करती हैं? आप किन लेखक की किन बातों से अट्रैक्टिव हुए, आकर्षित हुए? तो आपको यहाँ भी अपने विचार ही पेश करने हैं। आपको पहले अच्छे से निबंध पढ़ लेना है। व्यंग्य का, व्यंग्य निबंध है, मीन हंसने वाला निबंध है, इसको पढ़कर हँसी भी आएगी और ऐसा निबंध है। तो आपने अपने व्यूज़ देने हैं, यहाँ पर विचार देने हैं और ये भी लिख सकते हैं आप याद करके। समाज में फैली दिखावे की प्रवृत्ति सच्चा चित्रण है। इस इस व्यंग्य का नाटक में क्या है कि समाज में जो फैली हुई दिखावे की, मीन दिखा, दिखावे, बनावटीपन नजर आता है ना, उसका सच्चा चित्रण देखने को मिलता है। चित लेखक प्रेमचंद के जूते फटे होने के कारण अनेक संभावनाएँ प्राप्त करता है। लेखक जो है उसके प्रेमचंद के फटे हुए जूते देखकर अनेक प्रकार की संभावनाएँ कर, करने लगता है अपने मन ही मन। जैसे आप भी किसी को, बच्चे को देख लेंगे और उसके फटे पुराने कपड़े होंगे तो आप भी कल्पना करेंगे कि ये बच्चा पता नहीं कितने गरीब खाना सबके मन में आती हैं। प्रेमचंद की वेशभूषा देखकर लेखक उनकी पोशाक पर टिप्पणी करता है, परंतु तुरंत ही अपनी टिप्पणी बदल लेता है। पहले वो टिप्पणी कर रहा है, फिर उसके बाद तुरंत ही वह अपने विचारों को बदल लेता है। फिर प्रश्न नंबर, प्रश्न पॉइंट नंबर चार, समाज में फैली रूढ़ियाँ, कुरीतियाँ व्यक्ति की राह में रोड़ा उत्पन्न करती हैं। मीन ये जो रूढ़ियाँ हैं, रूढ़िवादी विचारधारा है, मीन पुराने जो विचारधाराएँ हैं, संस्कार हैं, पुराने जो बातें हैं, जैसे बिल्ली का रास्ता काट गई या किसी को घर से निकलना है तो किसी ने छींक दिया, ऐसी जैसी रूढ़ियाँ, कुरीतियाँ, बाल विवाह, बेमेल विवाह जैसी कुरीतियाँ व्यक्ति की राह में क्या है, रोड़ा उत्पन्न करती हैं, मीन बाधा उत्पन्न करती हैं। रोड़ा का मतलब होता है बाधा, बाधा, रुकावट उत्पन्न करती है, इसे दर्शाया गया है। पॉइंट नंबर फाइव, कुंभन दास का प्रकरण एकदम सटीक बन पड़ा है, एकदम सही, सटीक मीन एकदम सही, सही उसका कुंभन दास के प्रकरण का यहाँ पर वर्णन कुंभन दास के बारे में बताया है। तो ये था प्रश्न नंबर पाँच। अब प्रश्न नंबर छः की ओर चलते हैं। पाठ में टीले शब्द का प्रयोग किन संदर्भों को इंगित करने के लिए किया गया है? इंगित मीन दर्शाने के लिए। क्या दर्शाने के लिए टिल्ले शब्द का प्रयोग किया गया? टिल्ले, टिल्ले जो होते हैं चट्टाने, चट्टानों को बोलते हैं टिल्ले। हम तो जो कठोर चट्टानें होती हैं उनको टिल्ले, ऊंचे ऊंचे टिल्ले बने होते हैं। आपने देखा होगा बड़े बड़े काले पत्थर चट्टाने, तो उनको टिल्ले बोलते हैं। क्यों, क्यों इस शब्द का प्रयोग किन संदर्भों के लिए इंगित करने के लिए किया है लेखक ने? टीला, टीला में रास्ते में आने वाला वह अवरोध है जिसे लांघना, अवरोध मीन, अवरोध मीन रुकावट, रुकावट जिसे लांघना मीन पार करना, लांघना होता है पार करना, कठिन होता है। यहाँ लांघना मीन क्रॉस करना, पार करना कठिन होता है। यहाँ व्यंग्य में टीला शब्द का प्रयोग जो है प्रेमचंद के जीवन में आने वाली सामाजिक कठिनाइयों के लिए किया गया है। यहाँ पर क्या किया गया है टीला शब्द का प्रयोग प्रेमचंद के जीवन में आने वाली सामाजिक कठिनाइयों के लिए किया गया है, जिसे पंडित, पुरोहित, मौलवी, जमींदार आदि समाज के कथित ठेकेदारों ने दीवार खड़ी की है। सामाजिक कठिनाइयों के लिए किया गया है। और जो पंडित हैं, पुरोहित हैं, मौलवी हैं, जमींदार हैं आदि समाज के जो ये कथित मीन कहने वाले ठेकेदारों ने दीवार खड़ी की है। इन्हीं लोगों ने ये दीवारें खड़ी की हैं। इनके कारण ऊंच नीच की भावना, जाति पाति, छुआछूत, शोषण, अमीर गरीब, बेमेल विवाह मीन आ, अस्सी साल का लड़का और चालीस लड़ साल की लड़की के साथ शादी, उसको बोलते हैं बेमेल विवाह। भावना की भावना आदि टीले के रूप में खड़ी हो, मार्ग को अवरुद्ध करती हैं, मीन रोकती हैं, रास्ता रोकती हैं, मार्ग को आगे जाने नहीं देती हैं। ये बाधाएँ हैं सारी ही, इनको इन बाधाओं को पार करके ही हमें अच्छा जीवन मिलेगा। Thank you for watching. तो आप पिछला वीडियो ज़रूर देख लेना, तभी आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि पह कुछ प्रश्न मैंने वीडियो लंबा हो जाना था तो एक वीडियो पहले बनाया मैंने और एक अभी बना दिया है।